बाइबल में इश्वर का राज्य और स्वर्ग का राज्य शब्दों का अकसर एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग किया जाता है लेकिन संदर्भ में कुछ अंतर हैं स्वर्ग का राज्य मुख्य रूप से मैथ्यू के सुसमाचार में प्रयोग किया जाता है जबकि इश्वर का राज्य अन्य सुसमाचारों में दिखाई देता है मैथियू ने यहूदी शोताओं को लिखते हुए शायद श्रद्धा के कारण स्वर्ब का राज्य का प्रयोग किया हो और सीधे इश्वर के नाम का उलेख्व करने से परहेज किया हो दोनों शब्द इश्वर के संप्रभु शासन, आध्यात्मिक शासन और उसक्षेत्र को संदर्भित करते हैं जहां इश्वर की इच्षा पूरी होती है जो उसके शासन के वर्तमान और भविश्य दोनों पहलिओं पर जोड देता है कुल मिलाकर अंतर अलग-अलग अवधारणाओं की तुलनामे जोड और श्रोताओं के बारे में अधिक है